Hello everyone, welcome back to our channel. आज हम पढ़ेंगे क्लास सेकंड Hindi का chapter natkhat chuha. जैसे कि हम chapter का नाम सुन के ही पता चल रहा है कि एक चूहे की कहानी है और इस चूहा बहुत ही नटखट है, बहुत ही शरारती है। तो इस chapter को स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को subscribe कर लीजिए और साइड में बने बेल आइकन को भी दबा दीजिए, जिससे कि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और अगर आपको chapter में कोई भी डाउट है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, वहाँ आके आप मुझे मैसेज कर सकते हैं, डीएम कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए अब हम chapter स्टार्ट करते हैं। बच्चों, एक था चूहा, बहुत ही नटखट और बड़ा ही चालाक। एक चूहा था जो बहुत शरारती था, बहुत चालाक भी था। कुछ ना कुछ शरारत करने का उसका हमेशा मन करता रहता था। जैसे बहुत सारे बच्चे होते हैं जिसके मन में कुछ ना कुछ शैतानी चलती रहती है, कुछ ना कुछ शरारती वो शरारत करते रहते हैं, वैसे ही चूहा था जिसके मन में हमेशा कुछ ना कुछ करने का मन किया रहता है, मतलब कोई ना कोई शैतानी करने का उसका मन करता रहता है। एक दिन उसने अपने दिल में सोचा, आज मैं शहर जाऊंगा। एक बार क्या हुआ, उसने मन में सोचा कि आज तो मैं शहर जाऊंगा। बारिश के कारण बिल से बाहर निकले बहुत दिन बीत गए थे। घर में बैठे बैठे दिल घबरा गया है। वो सोच रहा था कि बारिश हो रही थी, इसी इस वजह से वो अपने बिल के अंदर ही था। मतलब अपने, जैसे आप सभी जानते हैं कि चूहे का घर क्या होता है, बिल होता है उसका। मतलब वो अपने घर में, अपने बिल में बहुत दिनों से बाहर नहीं निकला था बारिश की वजह से, क्योंकि बारिश बहुत हो रही थी। जब बारिश बंद हो गई तो घर में बैठा बैठा भी बोर हो गया। जैसे हम लोग कई बार हो जाता है, अगर लगातार बारिश हो रही होती है तो हम घर में बैठे बैठे बोर हो जाते हैं। उसी तरह ये चूहा भी बोर हो गया घर में बैठा बैठा, और वो भी वो चूहा जो बहुत शरारती हो, उसको कुछ ना कुछ शरारत करनी होती है, तो वो तो बैठा बैठा घबरा गया घर के अंदर। नटखट चूहा झटपट तैयार होकर शहर की ओर निकल पड़ा। तो वो नटखट चूहा बड़े जल्दी से तैयार हुआ और शहर की तरफ निकल पड़ा। वह मस्ती से झूमता हुआ चला जा रहा था कि रास्ते में उसे एक बड़ी सी कपड़े की दुकान दी दिखाई दी। वो बड़ी ही मस्ती में अपनी ही धुन में जा रहा था कि रास्ते में उसको बहुत बड़ी सी कपड़े की दुकान दिखाई दी। दुकानदार अपनी दुकान खोलकर अंदर जा ही रहा था कि नटखट चूहा भी चुपचाप उसके पीछे अंदर चला गया। जैसे ही दुकानदार ने अपनी दुकान खोली और वो अंदर जाके बैठने ही जा रहा था, चुपचाप से पीछे पीछे ये चूहा भी उसकी दुकान में घुस गया। जैसे ही दुकानदार अपनी जगह पर बैठा, उसकी नज़र चूहे पे पड़ी। तो जैसे ही जो दुकानदार अपनी सीट पर बैठा, जहाँ भी वो बैठता है वहाँ बैठा, उसने देखा एक चूहा उसके दुकान के अंदर आ गया है। उस मतलब उसे चूहा दिखाई पड़ा। दुकानदार ने कहा, अरे तू मेरी दुकान में क्या कर रहा है, चल भाग यहाँ से। दुकानदार ने किससे कहा? ये चूहे से कहा कि तू मेरी दुकान में क्या कर रहा है, यहाँ से भाग।
चूहा बोला, मैं अपनी टोपी के लिए कुछ खरीदने आया हूँ, कुछ कपड़ा खरीदने आया हूँ। दुकानदार हंसा, हा हा, हट यहाँ से, मैं चूहों को कुछ नहीं बेचता। तो जब चूहा ने ये बोला कि मैं टोपी के लिए कपड़ा खरीदने आया तो दुकानदार को बहुत हंसी आई कि ये चूहे कब से खरीदने लगे कपड़े। तो वो हंसा और बोला, चल यहाँ से, भाग यहाँ से, मैं चूहों को कपड़े नहीं बेचता। चूहा गुस्से में बोला, तुम मुझे कपड़ा नहीं बेचोगे? दुकानदार बोला, भाग यहाँ से, बेकार मेरा समय बर्बाद ना कर, मतलब बेकार मेरा समय खराब मत कर, भाग यहाँ से। चूहा चिल्लाया, तुम मुझे कपड़ा देते हो या नहीं? दुकानदार बोला, नहीं, बिल्कुल नहीं। तो चूहा चिल्लाया उसको कि तुम कपड़ा दे रहे हो या नहीं दे रहे हो? तो दुकानदार भी बोला, मैं बिल्कुल नहीं दूंगा। इस बार नटखट चूहे ने गाना गाया। फिर नटखट चूहे ने क्या किया, अब उसके दिमाग में कुछ ना कुछ सूझ रहा होगा, है ना, तो उसने गाना गाया, रातों रात में आऊँगा, अपनी सेना लाऊंगा, तेरे कपड़े कुतरूंगा। मतलब वो उसको डरा रहा था, दुकानदार को डरा रहा था कि मैं रात में आऊँगा और अपनी सेना लाऊंगा, यानी बहुत सारे अपने दोस्त भी लेके आऊँगा, बहुत सारे चूहे भी लेके आऊँगा और तेरे सारे कपड़े कुतरूंगा। कुतरूंगा यानी छोटे छोटे टुकड़े कर दूंगा सारे कपड़ों के। दुकानदार डर कर बोला, चूहे भैया ऐसा ना करना, मैं अभी तुम्हें रेशमी कपड़े का टुकड़ा देता हूँ। तो वो डर गया दुकानदार कि भाई अगर ये ये अपनी फ़ौज लेके आ गया, अपनी सेना लेके आ गया, मतलब बहुत सारे चूहे अगर दुकान के अंदर आ गए तो मेरी तो सारे के सारे कपड़े बर्बाद कर देंगे, ये ख़राब कर देंगे। और चूहे और उसने चूहे को रेशमी कपड़े का टुकड़ा दे दिया। तो फिर दुकानदार ने डर की वजह से चूहे को रेशमी कपड़े का टुकड़ा दे दिया। कपड़ा लेकर चूहा उछलता कूदता दुकान से बाहर निकल गया। जब चूहे को कपड़ा मिल गया तो वो बहुत खुश था और वो उछलता कूदता दुकान से बाहर चला गया। फिर वह एक दर्जी की दुकान में आ पहुंचा। दर्जी कौन होते हैं? जो हमारे कपड़े सिलते हैं ना, उनको हम दर्जी बोलते हैं। तो वो दर्जी की दुकान पे गया। चूहे ने कहा, दर्जी जी मुझे तुमसे कुछ काम है। चूहे ने उन दर्जी से कहा कि मुझे तुमसे कुछ काम है। तो दर्जी ने काम, क्या काम? दर्जी ने गुस्से से पूछा। दर्जी ने सोचा इस चूहे को मुझसे क्या काम हो सकता है, तो उसने गुस्से में पूछा, काम, क्या काम? चूहे ने दर्जी को रेशमी कपड़ा दिया और कहा, कृपया इस कपड़े की अच्छी टोपी सिल दो। तो चूहे ने दर्जी को बहुत प्यार से रेशमी का रेशमी जो कपड़ा उसको मिला था वो दिया और बोला कि मेरे लिए अच्छी सी एक टोपी सिल दो जिसे मैं पहन सकूं। दर्जी हंसा, जैसे कि हर दुकानदार उस पर हंस रहा था कि चूहे को मतलब इन सारी चीज़ों को क्या ज़रूरत पड़ गई। तो दर्जी भी हंसा और उसने बोला, चल हट यहाँ से, मेरा समय ख़राब ना कर, मेरे पास तेरा काम करने का समय नहीं है। तो दर्जी ने ऐसा बोला कि मेरे पास बहुत सारे काम है, तुम्हारे लिए काम करने का मेरे पास वक्त नहीं है, समय नहीं है। अब चूहे को गुस्सा आ गया। अब चूहे को भैया बहुत गुस्सा आ गया और जोर से चिल्लाया, तुम मेरी टोपी सिलोगे या नहीं? तो दर्जी ने भी कहा, नहीं नहीं नहीं। तो ठीक है, चूहा बोला और गाने लगा। भाई दर्जी को भी उसने डराया, रातों रात में आऊँगा, अपनी सेना लाऊंगा, तेरे कपड़े कुतरूंगा। मतलब उसने सेम वही गाना गाया जो उसने पहले गाया था कि मैं रात में आऊँगा और अपने सारे दोस्त लेके आऊँगा और तेरे सारे तूने जितने भी कपड़े सिले हुए हैं सबको कुतर दूंगा, यानी छोटे छोटे टुकड़े कर दूंगा।
अब दर्जी ने कहा, चूहे भैया ऐसा ना करना, मैं अभी तुम्हारी टोपी बनाता हूँ। अब दर्जी भी डर गया। उसने कहा कि चूहे भैया ऐसा ना करना, मेरी तो दुकान ही पूरी बर्बाद हो जाएगी, मैं अभी तुम्हारी टोपी बनाता हूँ। और थोड़ी ही देर में दर्जी ने चूहे के लिए एक सुंदर सी रेशमी टोपी तैयार कर दी। और दर्जी ने, चूहा होते कितना छोटा सा, उसकी टोपी फटाफट से उसने सिल के दे दी। नटखट चूहे ने उसे पहना और फिर अपना चेहरा आईने में देखा। अब वो शैतानी, उस शरारती चूहे ने उस टोपी को पहन लिया और फिर अपने चेहरा उसने आईने में देखा, यानी शीशे में देखा कि मैं कैसा लग रहा हूँ। यह टोपी तो एकदम सादी है, मैं इस पर चमकीले सितारे लगवाऊंगा, चूहे ने सोचा। फिर चूहा मन ही मन सोचने लगा कि ये तो एकदम सादा है, मतलब उसमें कोई डिज़ाइन नहीं है, उसमें कुछ चमकीला चम, चमकीले सितारे नहीं है, एकदम सिंपल लग रही है, तो मैं इसमें ना सितारे लगवाऊंगा, उसने सोचा। वह कूदता फांदता दुकान से बाहर निकल गया। अब वो कूदता फांदता उछलता कूदता बाहर निकल गया दुकान से। वह सड़क पर शान से चल रहा था कि उसकी नज़र एक छोटी सी दुकान पर पड़ी जहाँ सुनहरे और रुपहले सितारे बिक रहे थे। और वो बढ़िया शान से जा रहा था सड़क पर, तो उसने एक छोटी सी दुकान देखी जहाँ सितारे बिक रहे थे, सुनहरे यानी गोल्डन कलर के और चांदी कलर के, चांदी का जो रंग होता है उस कलर के वहाँ सितारे मिल रहे थे। अंदर जाकर वो इधर उधर उछलने कूदने लगा। अंदर जाके कहीं इधर कूद रहा, कहीं उधर कूद रहा। दुकानदार ने कहा, अरे चल यहाँ से, तू यहाँ क्या करने आया है? चूहे ने कहा, मैं अपनी टोपी के लिए सुनहरे और रुपहले सितारे खरीदने आया हूँ। चूहे ने कहा कि भाई मैं तो अपनी टोपी में सितारे लगवाने आया हूँ और गोल्डन कलर के और सिल्वर कलर के सितारे अगर मुझे मिल जाएँ तो मैं अपनी टोपी में लगवाऊँगा। दुकानदार ने कहा, भाग यहाँ से, मुझे बेवकूफ़ बनाने की कोशिश न कर, एक चूहे को सितारों से क्या मतलब। तो दुकानदार भी गुस्सा हुआ, बोला, भाग यहाँ से, मुझे पागल बना रहा है, मुझे बेवकूफ़ समझ रहा है, एक चूहे को भैया सितारों की क्या ज़रूरत पड़ गई, तुम मुझे सितारे बेचोगे या नहीं? तो उसने फिर पूछा, चूहे ने गुस्से से पूछा कि तुम मुझे सितारे बेचोगे या नहीं बेचोगे? तो दुकानदार ने क्या कहा, नहीं नहीं नहीं, मैं तुम्हें सितारे नहीं बेचूंगा। दुकानदार ने भी यही बोला। फिर चूहे ने उत्तर दिया, भाई चूहे ने फिर अपना गाना गाना शुरू कर दिया, रातों रात में आऊँगा, अपनी सेना लाऊंगा, सारे सितारे बिखेरे बिखेरूंगा। तो उसने फिर वही गाना गाया कि मैं रात में आऊँगा, अपने दोस्त सारी सेना मतलब सारे दोस्तों को लेके आऊँगा और तुम्हारे जितने भी यहाँ सितारे तुम बेच रहे हो ना उन सभी को बिखेर दूंगा, मतलब पूरी दुकान में बिखेर दूंगा उनको। दुकानदार ने कहा, चूहे भैया ऐसा ना करना, मैं तुम्हारी टोपी के लिए रंग बिरंगे सितारे दे दूंगा और यही नहीं उन्हें तुम्हारे लिए टांग भी दूंगा, मतलब उस टोपी में लगा भी दूंगा। दुकानदार ने कहा, अच्छा तो ज़रा जल्दी करो। चूहे ने कहा। टोपी बनकर तैयार हो गई। चूहा टोपी पहनकर आईने के सामने खड़ा हुआ तो खुशी से उसका मन नाच उठा। जब उसने टोपी में सितारे लगाकर पहना और उसने अपने आप को शीशे में देखा तो उसको उसका मन बहुत खुश था, मतलब वो अपने आप में नाच रहा था मन ही मन कि मैं कितना अच्छा लग रहा हूँ। वह सोचने लगा, मैं भी किसी राजा से कम नहीं हूँ। तो वो यही सोचने लगा कि मैं भी एकदम राजा की तरह लग रहा हूँ, मैं किसी राजा से कम नहीं लग रहा, मैं अपनी सुंदर टोपी कैसे दिखाऊँ।
किसे दिखाऊं? चलो अपनी चमकीली टोपी राजा को ही दिखाता हूँ। वो सोचने लगा कि मैं अपनी इतनी सुंदर सी टोपी किसको दिखाऊं, चलो मैं राजा राजा को ही दिखाता हूँ। एक घंटे के अंदर ही नटखट चूहा राजमहल में राजा के पास आ पहुँचा। भाई चूहा एक घंटे के अंदर ही अंदर उस राजमहल में चला गया जहाँ मतलब राजा रहते हैं, उनके पास वो पहुँच गया। वो राजा के सामने जा खड़ा हुआ, वो राजा के सामने खड़ा हो गया। राजा अचानक चूहे को देखकर बहुत हैरान हुए। तो राजा ने जैसे ही चूहे को देखा तो वो बहुत हैरान हो गए, ये यहाँ क्या कर रहा है? उसने पूछा, अरे तुम यहाँ क्या कर रहे हो? चूहे ने कहा, महाराज पहले ये बताइए कि मैं इस टोपी में कैसा लग रहा हूँ। तो पहले चूहे ने क्वेश्चन किया कि बताइए पहले कि मैं मैं इस टोपी पहनकर ये कैसा लग रहा हूँ। राजा ने जवाब दिया, वाह तुम तो एकदम राजकुमार लग रहे हो। राजा ने भी कह दिया। चूहा झटपट बोला, अच्छा तो फिर उतरो गद्दी से, यहाँ मैं बैठूंगा। तो चूहा ने फटाफट ये बोला कि अच्छा मैं राजकुमार लग रहा हूँ तो तुम अपनी गद्दी से उतरो, मतलब जहाँ राजा की सीट होती है, राज सिंहासन होता है, वहाँ पे जहाँ राजा बैठते हैं, तो उसने चूहे ने कहा कि मैं वहाँ बैठूंगा, तुम उतरो जल्दी फटाफट, अगर मैं राजकुमार जैसा लग रहा हूँ तो। ठीक है, राजा को हंसी आ गई। उसने कहा, भाग यहाँ से, मेरा सिंहासन चूहों के लिए नहीं है, केवल एक राजा ही इस पर बैठ सकता है। तो राजा ने कहा कि चूहो चूहे इसमें नहीं बैठते, एक राजा ही इस सिंहासन में बैठ सकता है। चूहे ने पूछा, तो तुम क्या तुम मुझे अपनी गद्दी नहीं दोगे? तो उसने फिर गुस्से में पूछा कि क्या तुम अपनी गद्दी मुझे नहीं दोगे? बिल्कुल नहीं, मैं तुम्हें अपना सिंहासन नहीं दूंगा, राजा ने उत्तर दिया। फिर राजा ने भी कहा कि हम बिल्कुल नहीं देंगे, हम अपनी गद्दी तुम्हें बिल्कुल नहीं देंगे, तो तुम नहीं उतरोगे? चूहे ने फिर से पूछा। तो राजा ने अपनी बात पर, राजा भी अपनी बात पर अड़ा रहा, मतलब राजा भी अपनी वही सेम बात बोल रहा था कि नहीं नहीं। राजा ने आदेश दिया, पकड़ लो इस चूहे को। सिपाही चूहे को पकड़ने दौड़े। तो राजा ने जो सिपाही थे उनको आदेश दिया, ऑर्डर दिया कि इस चूहे को पकड़ लो। तो देखिए इस चूहे को ये पकड़ने के लिए भागे, ये चूहा भाग रहा है, देखिए ये चूहा भाग रहा है अपनी टोपी पहन के, और ये सारे लोग इनके पीछे भाग रहे हैं, मतलब जो भी सिपाही थे वो। चूहा सरपट उनके बीच से निकल गया और सिपाही एक के ऊपर एक गिर पड़े। तो भाई चूहा तो छोटा सा होता है, सरपट वहाँ से बीच से निकल गया और जो सिपाही है वो एक के ऊपर एक जाके गिर पड़े, मतलब टकरा के खुद के ऊपर ही गिर पड़े। अब चूहे ने अपनी कमर पर हाथ रखकर कहा, रातों रात में आऊँगा, अपनी सेना लाऊंगा, तेरे कान कुतरूंगा। फिर राधा मतलब चूहे ने बड़ी अपनी कमर में हाथ रख के कहा, फिर वही अपना गाना गाया कि रात में आऊँगा और अपने दोस्तों को लेके आऊँगा और तुम सभी के कान कुतरूंगा, सभी के कानों के टुकड़े कर दूंगा। राजा ने सोचा चूहों की फौज तो पूरे महल को तहस नहस कर देगी। वह डर से कांपने लगा। फिर राजा ने ये सोचा अगर ये अपनी फौज लेके यानी बहुत सारे चूहे लेके आया तो पूरे महल को ही खराब कर देगा, तहस नहस कर देगा, मतलब सब कुछ खराब कर देगा। और वह डर के कांपने लगा। चूहे ने फिर कहा, रातों रात में आऊँगा, अपनी सेना लाऊंगा, तेरे कान कुतरूंगा। उसने वही गाना गाया।
राजा डर से कांपने लगा। कांपती आवाज़ में उसने कहा, चूहे भैया, तुम बेकार में नाराज़ हो रहे हो। मैं अपनी गद्दी से अभी उतरता हूँ, तुम शौक से जितनी देर चाहो इस पर बैठ सकते हो। फिर राजा ने सोचा और ये सोचा कि भैया चूहे को बैठने देता हूँ, नहीं तो पूरा महल ही ख़राब कर देगा ये, अपनी सेना लेके आएगा, अपनी फ़ौज लेके आएगा तो। तो उसने बोला, चूहे भैया तुम तो फालतू में ही नाराज़ हो रहे हो, फालतू में ही गुस्सा कर रहे हो, मैं भी अपनी गद्दी से उतरता हूँ और तुम्हें जितनी देर चाहो उतनी देर मेरी गद्दी में बैठ सकते हो। चूहा बहुत खुश हुआ। फिर चूहा ये बात सुन के बहुत खुश हुआ। शान से वो सिंहासन पर बैठ गया और काफ़ी देर तक वहाँ आराम करता रहा। तो मस्त से वो उस सिंहासन में बैठ के बहुत देर तक बैठा रहा, आराम करता रहा। रात जब काफ़ी बीत गई, जब बहुत रात हो गई, वह गद्दी से कूद कर नीचे आया। तो वह गद्दी से उतर गया और नीचे आ गया और खुशी खुशी अपने घर चल चल दिया। तो बड़ी खुशी से वो अपने घर की ओर चला गया। उसका शौक पूरा हो गया राज गद्दी पे बैठने का। उसने शान से अपनी चमकीली टोपी अपने सभी साथियों को दिखाई और जो उसकी टोपी थी उसने बड़े शान से, बड़े प्राउड से उसने अपने सभी दोस्तों को दिखाई कि देखो मेरी टोपी कितनी अच्छी है, मैं बनवा के लाया हूँ। सभी दोस्त को उसने अपनी कहानी, सभी दोस्त उसकी कहानी सुनना चाहते थे। जितने भी उसके दोस्त थे सभी सुनना चाहते थे कि उसने क्या क्या किया। ठीक है, तो देखिए ये जो दोस्तों को कहानी बता रहा है और सभी बहुत आराम से सुन रहे हैं, हैरानी से सुन रहे हैं, है ना। इसके बाद ही क्वेश्चन आंसर शुरू होते हैं। तो ये chapter की रीडिंग हम यहीं ख़त्म करते हैं। इसके बाद मैं आपको क्वेश्चन आंसर की वीडियो अपलोड कर दूंगी। I hope आपको ये कहानी बहुत अच्छी लगी हो। अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर भी कीजिए। Thank you for watching.